हेलो फ्रेंड्स, ये आज का वीडियो काफ़ी मज़ेदार होने वाला है। आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूँ मोबाइल डाटा में लॉक कैसे लगाया जाता है। उसके पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा इससे होगा क्या। जैसे दोस्तों आप एग्जाम्पल के लिए समझिए, जैसे ये आपका मोबाइल है और ये मोबाइल आपने घर पर अपने रख दिया और उसके बाद दोस्तों आप कहीं चले गए और घर का कोई व्यक्ति आया, आपका लॉक खोला और नेट ओपन किया और दोस्तों चला रहा है यूट्यूब, कुछ भी चला रहा है एक्स वाई जेड, और आपकी एम बी दोस्तों ख़त्म हो जाती है। मगर जब दोस्तों आप mobile data par lock लगा दोगे, उसके बाद दोस्तों ये जो है आप मोबाइल कहीं पे रख कर चले जाइए, नेट तो दोस्तों ओपन कर लेगा, मगर दोस्तों नेटवर्क कनेक्शन कट जाएगा, कुछ भी एक्स वाई जेड ना ही गूगल पे कुछ कर पाएगा, ना यूट्यूब पर वीडियो देख पाएगा। इससे दोस्तों आपका एक ही फ़ायदा है, आपकी एम बी बची रहेंगी। तो चलिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ कैसे mobile data par lock लगाया जाता है। दोस्तों किसी भी एप्लीकेशन को डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपके मोबाइल में सेटिंग में ही ऐसी सेटिंग है जिसको आप इनेबल करके mobile data par lock लगा सकते हो बड़ी ही आसान तरीके से। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली दोस्तों मैं आ गया हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, आपके पास कोई सा भी मोबाइल हो, सभी मोबाइल में सेम ही प्रोसेस रहता है। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मोबाइल की सेटिंग को आप लोगों को ओपन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए कनेक्शंस का ऑप्शन दिखेगा, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ देखिए मोबाइल नेटवर्क का दोस्तों ऑप्शन हमारे मोबाइल में मिल रहा है। तो जहाँ पर आपके मोबाइल में मोबाइल नेटवर्क का दोस्तों ऑप्शन मिले उस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए एक्सेस पॉइंट नेम्स का दोस्तों ऑप्शन आएगा। हो सकता है आपके मोबाइल में ए पी एन का दोस्तों ऑप्शन आए। ए पी एन का फुल फॉर्म होता है एक्सेस पॉइंट नेम्स, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों जो आप सिम यूज कर रहे हैं वो दोस्तों यहाँ पर आ जाएगा, उस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए राइट साइड में ऊपर की तरफ थ्री डॉट दिखेंगे, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए डिलीट ए पी एन लिखा है, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आप जो है बैक कर दीजिए। बैक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए मोबाइल नेटवर्क की भी दोस्तों हमारा यहाँ से ऑन है, जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हो। और दोस्तों मैं यूट्यूब ओपन करके दिखा देता हूँ। यूट्यूब ओपन किया, अब दोस्तों यहाँ पर देखिए ऑफलाइन बता रहा है, यानी मोबाइल नेटवर्क काम नहीं कर रहा। आप दोस्तों जो है आप मोबाइल रख के घर में कहीं भी जा सकते हो। अगर दोस्तों आपको दोबारा से इंटरनेट चलाना है तो चलाएंगे कैसे, सेम जगह दोस्तों आप लोगों को चले जाना है जहां पर आप जो है ए पी एन सेलेक्ट किया था। यहां पर एक्सेस पॉइंट नेम, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद थ्री डॉट दिखेंगे, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए रीसेट टू डिफ़ॉल्ट्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देंगे और रीसेट का ऑप्शन दोबारा से आएगा, इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए आपका सिम आ जाएगा, इस पर आप टिक लगा दीजिए। टिक लगाने के बाद थ्री डॉट आएंगे, इस पर क्लिक कर देंगे और सेव का ऑप्शन है, सेव के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका देखिए यहाँ पर दोस्तों इंटरनेट ऑन हो चुका है। इसके बाद दोस्तों आप कुछ भी यूज करिए, सब कुछ चला सकते हो।